किसानों के लिए एक बार फिर से बड़े खुशखबरी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप भी एक किसान हैं और आपने प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में आवेदन किया हुआ है तो आपको सरकार खुश करने जा रही है। देखिए, अब तक सरकार की तरफ से सत्रह किस्तें ट्रांसफ़र की जा चुकी हैं और अब किसानों को अट्ठारहवीं किस्त का इंतजार है कि सरकार अट्ठारहवीं किस्त कब जारी करेगी। तो देखिए, अट्ठारहवीं किस्त आपके अकाउंट में कब आने वाली है वह तो हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे ही, बल्कि इस बार सरकार किसानों के बैंक अकाउंट में चार हज़ार रुपये तक का किस्त ट्रांसफ़र करने जा रही है। अब यह चार हज़ार रुपये कैसे किसानों को मिलेंगे उसके बारे में तमाम जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। हालांकि चार हज़ार रुपये किसानों को अपने बैंक अकाउंट में लेने के लिए सबसे पहले तीन महत्वपूर्ण कार्य करने होंगे। एक एक कार्य के बारे में हम आपको बताएंगे, आपको कौन-कौन से दस्तावेज की ज़रूरत होगी और कहां पर आपको यह कार्य करना है, तमाम जानकारी दी जाएगी। बस आप बने रहेगा हमारे साथ, अंत तक वीडियो को देखते रहेगा। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करेगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं, चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, अगर आपने भी kisan yojana में आवेदन किया हुआ है तो यह खबर आपके लिए है। किसानों के लिए दोस्तों सरकार द्वारा जो खबर अभी हाल ही में जारी की गई है, जो बड़ी घोषणा की गई है, उसके लिए दोस्तों आपको मान लीजिए कि तोहफा मिलने वाला है। किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत अब तक किसानों के बैंक अकाउंट में सत्रह किस्तें ट्रांसफर हो चुकी है और अट्ठारहवीं किस्त जो आने वाली है यह किसानों को खुश कर देगी, जिसका इंतजार देश के करोड़ों किसान कर रहे हैं। देखिए, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि केंद्र सरकार की तरफ से दो हज़ार रुपये की किस्त चार महीने के उपरांत ट्रांसफर की जाती है, लेकिन आने वाली किस्त अट्ठारहवीं किस्त काफ़ी किसानों के बैंक अकाउंट में चार हज़ार रुपये ट्रांसफ़र यानी कि डबल किस्त किसानों को मिलने जा रही है। हालांकि किसानों को चार हज़ार रुपये लेने के लिए तीन बड़े कार्य करने होंगे, उसके बाद ही वह अपने बैंक अकाउंट में डबल किस्त प्राप्त कर पाएंगे। अब दोस्तों देखिए, केंद्र सरकार की तरफ से शुरू की गई प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना से जिन किसानों को सत्रहवीं किस्त का पैसा नहीं मिला था, वह अब आने वाली किस्त के साथ ही वे तमाम रुकी हुई किस्तें प्राप्त कर पाएंगे जो काफ़ी लंबे समय से उन्हें नहीं मिल पाई है। किसानों को रुकी हुई किस्तें अब तक नहीं मिल पाई हैं। दोस्तों, अगर बात करें कि आपको 18वीं kist kab milegi, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, सरकार की तरफ से 18वीं किस्त अक्टूबर से नवंबर माह तक आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र की जाएगी। अगर किसान अपनी रुकी हुई किस्त प्राप्त करना चाहता है तो वह किसी भी जन सेवा केंद्र पर जाकर अपनी गलतियों को जरूर सुधार लें, क्योंकि दोस्तों सरकार ने जैसे ही किसान का पैसा ट्रांसफ़र करने से पहले kisan yojana में किसानों के फार्म को सत्यापन किया है, उनके फार्म में सत्यापन किया है, तो काफ़ी गलतियां पाई गई हैं। काफ़ी किसानों की इस बार भी किस्तें रोक ली गई हैं। उनके अकाउंट में अभी भी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की किस्त जारी नहीं की गई है। तो इसलिए आपको वह गलतियां सुधारने के लिए कुछ कार्य करने होंगे, जिसके बारे में हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। आपसे निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो देखिए, कार्य नंबर एक, सबसे पहले किसानों को लैंड सीडिंग करानी होगी, यानी कि अपनी भूमि का, अपनी ज़मीन का सत्यापन कराना होगा। उसके बाद ही वह आने वाली किस्त को प्राप्त कर पाएंगे। अगर किसान लैंड सीडिंग करा लेते हैं तो लैंड सीडिंग कराने से पता चलता है कि किसान पात्र है या फिर अपात्र है, क्योंकि अब kisan yojana से किसानों के नाम लिस्ट से हटाए जा रहे हैं, kisan yojana से नाम रद्द किए जा रहे हैं, हटाए जा रहे हैं। अगर आपके नाम पर आपकी ज़मीन है तो आप आसानी से आने वाली किस्त का लाभ ले सकते हैं और आप डबल लाभ भी ले सकते हैं। देखिए, दूसरा कार्य किसानों को ई के वाई सी करानी होगी। जिन किसानों ने ई के वाई सी नहीं कराई है वह भी किसी जनसेवा केंद्र पर जाकर ई के वाई सी जरूर करा लें, तभी किसानों को रुका हुआ पैसा मिल सकता है। अगर यह कार्य नहीं कराते हैं या फिर किसान इन्हें अनदेखा करता है तो उनकी आने वाली किस्त उन्हें मिलेगी नहीं और जो रुका हुआ पैसा है वह भी नहीं ले पाएंगे। अब दोस्तों, जो तीसरा बड़ा कार्य है उस पर भी ध्यान देते हैं। देखिए, तीसरा बड़ा कार्य किसानों को आधार सीडिंग करानी होगी। आपको बता दें कि केंद्र सरकार की तरफ से kisan yojana के अंतर्गत जो पैसा ट्रांसफर किया जाता है वह डीबीटी के माध्यम से जारी किया जाता है।
अगर किसान के बैंक अकाउंट में डीबीटी एक्टिव नहीं है तो उन्हें आने वाली किस्त नहीं मिल पाएगी और इस बार भी उनकी किस्त रुक गई होगी। इसलिए उन्हें अपने बैंक खाते से डीबीटी को एक्टिव कराना होगा, उसके बाद ही वह आने वाली किस्त का लाभ ले पाएंगे। देखिए, जो किसान चार हज़ार रुपये लेना चाहते हैं और उनकी किस्तें रुकी हुई हैं, सत्रहवीं किस्त रुकी हुई हो या फिर उनकी सोलहवीं किस्त रुकी हुई हो, तो उन्हें क्या करना है यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। देखिए, सरकार ने सत्यापन किया है तो काफ़ी लाभार्थियों के फॉर्म में गलती पाई गई है, जैसे कि नाम में गलती पाई गई है, उनके एड्रेस में, उनके पते में जो है गलतियां पाई गई हैं, यानी कि एक स्थान से जाकर वे दूसरे स्थान पर जाकर रहने लगे हैं, तो ऐसी स्थिति में भी उनकी किस्तें रुक सकती है। अगर उन्होंने दूसरे स्थान का आधार कार्ड बनवा लिया है, आधार कार्ड को अपडेट करा लिया है, तो ऐसी स्थिति में भी उनकी किस्तें रुक सकती हैं। साथ ही जिन किसानों ने अपनी किस्त दोस्तों अपने प्रधानमंत्री किसान सम्मान yojana में आवेदन किया है और उनकी किस्त को अप्रूवल नहीं मिल पाया है, तो वह भी अपने फॉर्म को एक बार ज़रूर दोस्तों चेकआउट करा लें, उसे एडिट करा लें, उसमें जो भी गलतियां उसे सही करा लें, तभी उन्हें रुका हुआ पैसा मिल सकता है। चार हज़ार रुपये तक का सरकार आने वाली किस्त ट्रांसफ़र करने जा रही है। यदि आपका कोई सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों के जवाब दिए जाएंगे। आपसे निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।